इसा ने बारहों को बुलाकर उन्हें सब अब्दूतों पर सामर्थ तथा अधिकार दिया और रोगों को दूर करने की शक्ति पदान की तब इसा ने उन्हें इश्वर के राज्य कसु समाचार सुनाने और बिमारों को चंगा करने भेजा उन्होंने उनसे कहा रास्ते के लिए कुछ भी न ले जाओ न लाठी न जोली न रोटी न रुप्या अपने लिए दो कुर्ते भी न रखो जिस घर में ठहरने जाओ नगर से विदा होने तक वही रहो यदि लोग तुम्हारा स्वागत न करे तो उनके नगर से निकलने पर उन्हें चेतावनी देने के लिए अपने पैरों की धूल ज़ार दो वे चले गए और सुसमाचार सुनाते तथा लोगों को चंगा करते हुए गाउं गाउं घूमते रहे